अजय और रोहित, आपका स्वागत है बिग बॉस में।
और आपका स्वागत है हमारे कॉप यूनिवर्स में।
दोस्तों सिर्फ five day to go for Singham का रोर। भाई साहब पांच दिनों बाद यहाँ हुड़ हुड़ दबंग और सिंघम एक साथ बजेगा। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका SinghamAgain के हमारे एक और ज़बरदस्त से एपिसोड में। जैसे कि गाइस आप लोगों को पता ही होगा कि कल सिंघम का टाइटल ट्रैक रिलीज़ हुआ, जिसने गाइस गूज बम दिया। यहाँ पे गूज बम ओवरलोडेड। जहाँ जिस तरीके के सीन हमें टाइटल ट्रैक में देखने को मिले, मतलब हमें लग रहा था कि हम लोग एक और ट्रेलर देख रहे हैं। यानी कि गाइस यहाँ पे मेकर्स ने एक और ख़तरनाक एक्शन पिटारा दोस्तों कल खोला। तो ऐसे में मूवी का हाइप ऑलरेडी गाइस सातवें आसमान में है। तो ऐसे में जो फैंस हैं वो गाइस एक्साइटेड हैं सलमान खान के कैमियो के लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट दोस्तों ये कंफर्म हो चुका है कि सलमान खान होने वाले हैं SinghamAgain में। और हमने आपको कल के एपिसोड में बताया था कि वीकेंड के बारे में अजय देवगन यानी कि सिंघम चुलबुल पांडे से दोस्तों मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हिंट तो हमें कहीं देखने को गाइस मिल रहा था कि सलमान खान होने वाले हैं चुलबुल पांडे के किरदार में, यानी कि SinghamAgain में उनका वो आइकॉनिक दोस्तों करेक्टर हमें देखने को मिलेगा। अब वो कहाँ होगा, कितने मिनट का होगा, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। और आज के वीकेंड के बारे में आपको यहाँ पे रोहित शेट्टी के मुंह से गाइस खुद ही सुनने को मिल जाएगा, क्योंकि कल रात से ही एक वीडियो वायरल हो रहा है। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही दोस्तों दिखाया, स्वैग से स्वागत करो गाइस। यहाँ पे रोहित शेट्टी ने ट्वीट किया था और अब सलमान खान ने जब उनका स्वागत किया, रोहित शेट्टी स्वागत है आपका बिग बॉस सीजन अठारह में, तो रोहित शेट्टी कहते हैं आपका भी स्वागत है हमारे कॉप यूनिवर्स में। ज़बरदस्त जगह इस यहाँ पे कह सकते हैं कि भाई ऑफिशियली सामने से ही दोस्तों इन लोगों ने साफ कर दिया है कि भाईजान का कॉप यूनिवर्स में दोस्तों स्वागत होने वाला है। तो इस चीज़ के ऊपर बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, साथ ही साथ यहाँ पे हम लोग और भी कुछ एक्साइटिंग अपडेट जो सिंघम से रिलेटेड है दोस्तों वो आपको बताने वाले हैं। तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इस तरीके के वीडियोस मिलते रहें। देखो भाई, जब से ये न्यूज़ इंटरनेट में दोस्तों फैली थी कि सलमान खान का कैमियो होने वाला है SinghamAgain में, तब से पारा जो मूवी का था वो बढ़ गया था। यहाँ पे मूवी में कह सकते हैं कि बहुत सारे मास एंटरटेनिंग गाइस कह सकते हैं कि पोर्शन होगा। यहाँ पे special appearance already guys Akshay Kumar और अपने सिम्बा यानी कि रणवीर सिंह तो कर ही रहे हैं, लेकिन अगर हम लोग दोस्तों इंडियन मूवीज़ में जो आइकॉनिक पुलिस के कॉप के करेक्टर्स की बात करते हैं तो बिना चुलबुल पांडे के गाइस ये असली कॉप यूनिवर्स दोस्तों पूरा नहीं होता।
भले ही यहाँ पे खिचड़ी पक जाती है गाइस कि दबंग में वो करेक्टर है और वही करेक्टर यहाँ पे आके आ, कोई दूसरा रोल कर रहा है, जैसे कि सोनू सूद की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें गाइज मिक्स हो रही है, लेकिन चलता है भाई, इतना तो चलता है। आ, कुछ लोग कह रहे हैं कि वो यूपी पुलिस में थे और उनका जो यहाँ पे रैंक था वो नीचे और ये सब डीएसपी है। तो देखो भाई मूवी है और ऊपर से ये नहीं बताया गया है कि मूवी के अंदर का सीन है। यहाँ पे गाइज खबरें आ रही हैं कि आ, ये पोस्ट क्रेडिट सीन हुआ दोस्तों, और ऑफिशियली गाइज यहाँ पे इसको कहा गया है सिंघम मीट चुलबुल पांडे। जी हाँ गाइस, यहाँ पे अगर हम लोग आपको रिपोर्ट्स की बताएं तो सलमान खान का कुछ दो मिनट का कैमियो होने वाला है दोस्तों, two minute cameo in Singham again. और ये दो मिनट का कैमियो आप लोग कह सकते हो कि कम से कम सौ करोड़ का दोस्तों बेनिफिट मूवी को दे सकता है, अगर रोहित शेट्टी ने बहुत अच्छा माल बना के निकाला है तो सलमान खान के फैंस भी निकल लेंगे भाई घर से। देखो भाई यहाँ पे जो होते हैं ना ट्रू फैन, कट्टर फैन, उनका ये होता है कि वो किसी दूसरे के स्टार की मूवीज़ को बहुत ही मुश्किल से गाइस जाके देखते हैं, बहुत मुश्किल से। और कहीं ना कहीं दोस्तों देखो अगर उनके स्टार की कैमियो भी होती है तो वो लोग निकल लेते हैं। पठान ने हज़ार करोड़ कमाया, क्यों कमाया? तो गाइस देखो यहाँ पे सलमान खान का वो दस मिनट का जो कैमियो था उसने बहुत इंपैक्ट डाला। वो एक आइकॉनिक दोस्तों इंट्रो हो, चु, हो चुका है, एक कैमियो, आइकॉनिक कैमियो सलमान खान का। मतलब गाइस इतना बड़ा इंपैक्ट डाला कि भाई उसने इंटरवल के बाद मूवीज़ को उठा, मतलब गाइस अलग ही लेवल में लेके चला गया था वो सीन। तो कम से कम कुछ दो सौ ढाई सौ करोड़ का दोस्तों बेनिफिट दिया है ग्रॉस कलेक्शन में, नेट की बात नहीं कर रहा, ग्रॉस में, नेट में सौ करोड़ का गाइस दिया होगा ज़रूर फ़ायदा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे दो मिनट का करेक्टर ज़रूर है, यहाँ पे सलमान खान का दो मिनट का कैमियो ज़रूर है इस मूवी में, लेकिन ये इम्पैक्ट बहुत डालेगा। सलमान खान के फैंस प्यासे हैं भाई उनकी मूवी को देखने के लिए। लास्ट दिवाली में ही आए थे सलमान खान टाइगर थ्री के साथ, तो इतना जब इंसान प्यासा गाइस रहता है तो वो कुछ भी देखने जाता है। जैसे कि मान के चलो आपने <laughs> डिस्कवरी में देखा होगा कि गाइज वो बेयर ग्रिल्स किस तरीके से प्यासा होता है, तो भाई आ, मतलब कैसे कैसे गाइज पेड़ के अंदर से पानी पीता है। तो ऐसा ही गाइज यहाँ पर सलमान खान के फैंस के साथ है, तो वो कैमियो को देखने जाएंगे और इससे काफ़ी अच्छा बेनिफिट दोस्तों होने वाला है। अभी सुनो गाइज, यहाँ पे सलमान खान का जो सीन है, जो कैमियो है, वो पोस्ट क्रेडिट सीन में दोस्तों आता हुआ दिखाई देगा और वहाँ पे कुछ मास एलिमेंट दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे आ, सलमान खान क्या गाइज मूवी का हिस्सा होंगे, क्या यहाँ सलमान खान आके गुंडों की पिटाई करेंगे या कुछ गाइज ऐसा चीज़ होगा जो कि सलमान खान को कॉप यूनिवर्स में दोस्तों ला के रखेगा, पता नहीं। लेकिन इतना ज़रूर है कि सलमान खान का जो गाइस पोस्ट क्रेडिट सीन है वो काफ़ी तगड़ा, काफ़ी पावरफुल होने वाला है।
और मैं गाइज यहाँ पे आपको डेफिनेटली बताना चाहता हूँ कि सलमान खान दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं रोहित जो सिंघम है अपने, यानी कि अपने बाजीराव सिंघम, उनके साथ एक एक्शन सीक्वेंस ज़रूर करते हुए दिखाई देंगे। पोस्ट क्रेडिट सीन में सिर्फ बातचीत ही नहीं होगी भाई साहब, यहाँ पे मास फीलिंग दोस्तों आपको आती हुई दिखाई देगी। तो देखते हैं कि क्या पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें सिंघम के नेक्स्ट पार्ट में या फिर कोई और कॉप यूनिवर्स की डेडिकेटेड मूवी यहाँ पे रोहित शेट्टी दोस्तों अनाउंस करेंगे। क्या दबंग फोर की अनाउंसमेंट हो जाएगी? क्योंकि गाइज रोहित शेट्टी को गैलेक्सी अपार्टमेंट में कई बार देखा गया था और कई बार दोस्तों देखा गया था, तो लोगों को लग रहा था कि शायद अरबाज खान से मिलने दबंग फोर की बातचीत करने दोस्तों आए हैं। अरबाज खान को एक बहुत अच्छा डायरेक्टर चाहिए दबंग फोर के लिए। पहले वो एटली कुमार से दोस्तों बात कर रहे थे, हाँ एटली कुमार गैलेक्सी अपार्टमेंट के चक्कर भी लगा रहे थे, तो लग रहा था कि शायद दबंग फोर को वो डायरेक्ट करेंगे, लेकिन नहीं, वो बंदा अलग है, वो खुद ही लिखता है और खुद बनाता है। तो वो एटलीस्ट सिक्स सलमान खान की वाली मूवी की बात हो रही थी। तो यहाँ पे दोस्तों कह सकते हैं कि ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है कि SinghamAgain में सलमान खान होने वाले हैं। जी हाँ गाइस, यहाँ पे खुद रोहित शेट्टी ने दोस्तों उनका स्वैग से स्वागत कर लिया है। बिग बॉस की दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो सलमान खान भाई कितने ज़माने से बिग बॉस को दोस्तों होस्ट करते हुए दिखा रहे दिखाई दे रहे हैं। बीच में इंसिडेंट हुआ था, उसके बावजूद भी गाइस सलमान खान ने बिग बॉस के सारे वीकेंड के वार को होस्ट किया है। इवन इस बार भी गाइस वो होस्ट कर रहे हैं। और सिंघम के जो गाइस यहाँ पे आ, सिंघम वाला जो एपिसोड है वो शायद कल भी आया था और आज भी दोस्तों आता हुआ दिखाई देगा। और मैं गाइस यहाँ पे आपको बता दूं कि आ, ये ये बहुत ज़रूरी है किसी भी मूवी को हाइप बढ़ाने के लिए कि आप तरह तरह के यहाँ पे जो प्रोग्राम है, जो शोज़ है वहाँ पे जाओ। और <laughs> सीधा गाइस सलमान खान के शोज़ में ही चले गए, और क्या चाहिए। तो गाइस यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है कि Salman Khan Singham Again में दोस्तों होने वाले हैं। आपको गाइस क्या लगता है, क्या सलमान खान के कैमियो से मूवी को क्या कुछ बेनिफिट होगा, और अगर बेनिफिट होगा तो कितने तक का गाइस बेनिफिट होगा, बताओ कमेंट बॉक्स में। बाकी तो बाकी तो मिलते हैं भाई किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।